हेलो फ्रेंड्स, आज हम लगाने वाले हैं समर Flowring bulbs और हमने ये ऑनलाइन मंगाए हैं। ये मैंने पांच प्रकार के बल्ब जो है मंगाए हैं। तो ये हमारा फुटबॉल लिली का बल्ब है। इसका फ्लावर जो है कुछ इस तरह से आता है, पिक्चर में देख सकते हैं, और नाम इसका फुटबॉल लिली है। तो एक बल्ब तो हमने ये मंगाया है और ये बल्ब मैंने ऑनलाइन मंगाए हैं और ये मुझे बाय पोस्ट मिले हैं। नेक्स्ट बल्ब हमारा जो है वो है ये एलोकोसिया का, जिसका प्लांट कुछ इस तरह से होता है और आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं। आप पिक्चर में देखिए इसका प्लांट कुछ इस तरह से होता है। तो ये इसका बल्ब है। नेक्स्ट हमारा है रजनीगंधा। रजनीगंधा का बल्ब इस तरह से होता है और आपने पिक्चर में देखा किस तरह से रजनीगंधा के जो है फ्लावर आते हैं। नेक्स्ट बल्ब हमारा जो है वो है अमायरस लिली डच। इसका फ्लावर आप पिक्चर में देख सकते हैं, इस तरह से इसका फ्लावर जो है बनता है। ये सभी जो है समर Flowring बल्ब हैं। नेक्स्ट हमारा बल्ब है अचमिनीस का, आप पिक्चर में देख सकते हैं इस तरह से जो है इसमें फ्लावर आते हैं। तो इन पांचों बल्ब को जो आज हमें लगाएंगे, किस तरह से इनको लगाते हैं, तो इसके लिए हमने यहाँ पर जो है ये बारह इंच का पॉट लिया है। आप आठ इंच के पॉट में भी इन्हें आराम से लगा सकते हैं। बस हमें चेक करना है हमारे पॉट में प्रॉपर ड्रेनेज होल जो है वो होना चाहिए। और इसको लगाने के लिए हम सबसे पहले पॉट में जो है ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए डाल रहे हैं सूखे पत्ते। फ्रेंड्स, आप इसमें जो है पत्थर या गमले के टुकड़े भी नीचे ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये जो है सूखे पत्तों को डाल दिया है नीचे। अब मैं डालूँगी तीन हिस्सा garden soil, normal garden soil जो होती है उसे मैं डाल दूँगी तीन हिस्सा इस पॉट में। तीन हिस्सा नॉर्मल गार्डन सॉइल डालने के बाद हम इसमें जो है नेक्स्ट डालेंगे हमारा काऊ डंग कंपोस्ट। आप काऊ डंग कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट दोनों में से कोई सा भी एक कंपोस्ट इसमें जो है डाल सकते हैं। तो ये हमने लिया है गोबर की खाद को, काऊ डंग कंपोस्ट जो है हम एक हिस्सा डाल रहे हैं। तीन हिस्सा मिट्टी ली है हमने नॉर्मल गार्डन सॉइल, एक हिस्सा हमने डाला है काऊ डंग कंपोस्ट, और दोनों को हम अब अच्छे तरह से कर देंगे मिक्स। इस तरह से हमें इसे मिक्स करना है। बढ़िया से मिक्स करने के बाद हम सेंटर में जो है गड्ढा बना लेंगे बल्ब को बिठाने के लिए, और यहाँ पर हम ये रख देंगे बल्ब। ये फुटबॉल लिली का बल्ब जो है हमने लिया है और इसे हम यहाँ पर बीच सेंटर में इस तरह से गड्ढा बनाकर रख देंगे और मिट्टी से कवर कर देंगे इस तरह से। और मिट्टी से कवर करने के बाद अब हम देंगे इसमें पानी।
पानी फ्रेंड्स आपको जब तक बल्ब ग्रो नहीं हो जाता तब तक बहुत संभल कर पानी देना है, एकदम थोड़ा सा पानी देना है, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी हुआ तो ये बल्ब जो है गलने का ख़तरा रहता है। तो इसलिए आप फर्स्ट टाइम जो है जब तक बल्ब ग्रो नहीं हो जाते कम ही पानी दें और इसे आप फिर फुल सनलाइट में रख सकते हैं। इनको धूप बहुत पसंद होती है, समर बल्ब है तो आप इन्हें फुल सनलाइट में जो है रख सकते हैं। इसी तरह से हमने सभी गमले में जो है मिट्टी बना ली है। तीन हिस्सा हमने गार्डन सॉइल लिया, एक हिस्सा हमने लिया है काउडंग कंपोस्ट को। अब हम इसमें ये रजनीगंधा का बल्ब जो है रख रहे हैं। सेम उसी तरीके से हम सारे बल्ब को जो है सभी पॉट में रख देंगे। ये हमारा है एलोकोसिया का बल्ब, इसे भी हम रख देंगे बीच में सेंटर बनाकर। इस तरह से हम ये बल्ब को रख देंगे और फिर से मिट्टी से कवर कर देंगे। और बल्ब फ्रेंड्स हमें जिस साइड ये ग्रो हो रहे हैं उस साइड हमें ऊपर रखना है इनकी, और जिस साइड से ये रूट का सिस्टम रहता है उसे हम नीचे साइड रखेंगे मिट्टी में। और जिधर से इनकी आँख निकल रही है या ग्रो हो रहे हैं, ये देखिए रूट साइड हम नीचे रख देंगे और जिस साइड इनकी आँख बन रही है उस साइड को हम ऊपर रखेंगे। इस तरह से हमने सभी बल्ब को जो है रख लिया है। एक अचेमनीस का बल्ब जो बचा है उसे हम ये छोटे पॉट में लगा रहे हैं, क्योंकि ये एचमिनीस जो है छोटे पॉट में भी बहुत आराम से हो जाता है। आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी जो है लगा सकते हैं। तो ये इस तरह से ये अचमिनीस का बल्ब है और इसे हम लगा रहे हैं। इसके लिए हमने एकदम छोटा सा गड्ढा बनाया है आधा इंच के आसपास, और हम इस तरह से इसे मिट्टी से कवर कर देंगे। अब दे देंगे हम सभी गमले में जो है पानी इस तरह से। पानी वही सिस्टम आप याद रखें, ध्यान देने की चीज़ वैसे एक ही है फ्रेंड्स, बहुत ईजिली ये ग्रो हो जाते हैं। केवल जब तक ग्रो नहीं होना स्टार्ट होते थे, पाँच छः इंच का पौधा नहीं हो जाता तब तक आप पानी बहुत संभल कर दें, नहीं तो हमारे बल्ब जो है वो गल जाएँगे। तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी मेरी वीडियो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ, और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाले इसी तरह के वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और मैं इसकी अपडेट आपके साथ लाती रहूँगी, कितने दिन में ये ग्रो होते हैं और ये किस तरह से फ्लावरिंग करते हैं, इस पर मैं आगे वीडियो में आपको अपडेट शेयर करती रहूँगी। मिलते हैं फ्रेंड्स फिर किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।